बेल पेबर रेस्टार्ण वसभी में लोकेटिट है और आज हम किचिन में क्या होता है वह देखने वाले और आज हम चिकन रिष्मी कबाब तंदूर की बहुत स्पेशारिटी है शेफ यश्वीर हमें बताएंगे आज चिकन रिष्मी कबाब किस तरह से बनाते हैं तो हम आजाता है शेफ यश्वी राज हम तो बताएंगे कि इस तरह चिकन रिष्मी कबाब हम बनाएंगे पहले इंगरिएंटो करते हो हमको बताएंगे अधरक लसुंगा पेस्ट काला नमद रेग्लियर सॉल्ट इलाइची पाउडर प्रूडर का प्रूडर का प्रूडर का प् चिक हाँ गविव फ्रीम चान बनाइट रेग्ली चार्ड मसाला हिए यह सफ़े चीज क्या है यह छोडप बेशी इस वची ही है कि रोके दोड़ च्विचेश के लिए हैं पाइचर का पाजू पेस यह हैसे हैं अज़कर अधर के ब्चलर दॉकर्ट-भाइच करिश को अ द इसका नाम रेश्मी कबाप बना है इसको आप बीट करेंगे और रहा है इसका नाम रेश्मी कबाप बनाएं कि इसको आप बना रेश्मी कबाप अब देखते हैं इसको किस तरह से परिपर करते हैं तो ते पिस्टिर आप दिया किस राहते सब तर बहने साट ने? अरीबर दो तेबल स्पूल जिंदर गालिक बिस्ट पार आसे वाई तेबर 30-40 ml डिपाइंड ओल ताज़ पेस्ट तेबर दो तेबल स्पूल गाज़ पेस्ट आपको अब लाव बिस्ट करीबन 1.5 टे टेबल स्पूल इन्होंने लिया है रोस्टेट चना का जो आपने बनाया था पौॉडर वो लिया है और सौल्ट आप स्वादनु सार यूज करते हैं राइक सौल्ट करीबन 1.4 टी स्पूल करीबन 1.5 टेबल स्पूल कि लाइची का बॉर्डर 1.4 टी स्पूल लसुरी मेठी हाफ टी स्पूल तो आप देखते हैं यहां पर सौल्ट भी यूज हुआ है और चीनी भी यूज हुई है इसको जिसने इडिश को बैलेंस करने में अदर्थ मिलेगी और इसके लावा यह दाल रहे हैं अमूल की प्रोसेश चीज इसमें थोड़ा सा सौल्ट का गंटेंड होता है पर उनने ज इसे सारी इंग्रेंड अच्छे से पाइंड हो जाएगी करीबन करीबन बोल सकते हैं आपको 60-70 ग्रांट रहें अंकट लिए कर देख सतने हैं कि ऐख सेश्वीर ने इस सारे इंगेट को डाल दिया है और मसाली को तयार करने हैं आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो पीला है इस पीला आने की वज़े है इसमें हमने थोड़ा सा साफरेन वाटर डाला हैं अगर आप साफरेन वाटर अगर आपके पास अवलीबल नहीं है तो आप खल्दी का इस्तमाल भी करता है तो इससे एक बढ़िया करने मिलता है अब आप इसने को आइड करने वाले है और करीबर आप बगट होते हैं अगर आप पटिंग करते हैं तो आपको बराबर तबाख की पीस मेरेंड हो गया है कि नेकिन को मैरेड कर भी रहा है और जयता है हम इससे मेरेड के लिए रखांए है इससे हमें जो इससे मेरेड करने के लिए रखाए है कि आपको ज्यान रखना है कि रेश्म निकालेगी आपको से एक वेड़ी उता है तो भी आपको बना है किसा थे रेश्म निकाल सकते हैं अब देख़ते हैं यहां परी के पास एक अलक्सरी बीटर है इस चल्बी बीटर पर अगर आप क्याशी अवलेबल नहीं है तो आप फोसे भी इट कर सकते हैं अब देखते हैं, वरीबन दो से पीज नेट हो गए है, और आपका रेशन अगर पर तैयार हो गया है, तो यह हमने तैयार कर लिए, ताकि हमारा जो ट्राइन है वो इस युटिलें हो जाए है, जब हम गवाब रेडी करें, हम इसे तैयार करके खोड़ीजर फिर्ज में सेटो यह अच्छे से उसने हो आपने पकड़ मन रहे हो सारे हैं, तो आप रहा हैं जिस तरह हैं कि शेप यश्वीर ने करीबन 30 मिनिट के लिए चिकन को मैंने करने के लखाता, तो 30 मिनिट हो गया है, अब हम चिकन को सहीए पर लगाना चूब करेंगे, जिसे हमें उसे तंदूर और ना चिकन के लिए आखानी हो, आप देख सकते हैं किस तरह से की चिकन को स्कीवर पर लाना चूब करते हैं, आप देख सकते हैं कि शांके कि इस पर evenly सारे जगा पर मसाला रहे और इसे बढ़िया मिला है यह लोग आप देख सकते हैं उन्होंने बताया था कि उन्होंने स्याफ्रण या तो आप खल्दी का इस्तमाल करते हैं चीज के लिए तो हमारे जो द्रेश्मी वह सीफ में चले गए आप हम इसे तंदूर में ड आप देख सकते हैं इसा इसा बहुत ही बढ़िया लग रहा है जो आप इस ते रेश्म लगाना शूरू करेंगे आप देख सकते हैं एक बहुत ही बढ़िया रेश्म लग रहे हैं आप देख सकते हैं एक तरह cotton का परत बन गया है और दिखने में बहुत भड़िया लग रहा है तो आपको पुरी तरह से cover करना है अच्छा से cover करेंगे अच्छा अच्छा आजाता है ठीक है आप देख सकते हैं शेफ यश्वीर ने रेशम लगा दिया है और अब इसे वह फिर से अब देख सकते हैं रेशमी कबाब राया है शेफ ने आपने बीच में क्या आप आप देख सकते हैं रेशमी कबाब बहुत बहुत लग रहा है तो आप वेल पेपर को दिश को जरू ट्राइब कीजिये और वेल पेपर online available है आप take away delivery के लिए इसे order कर सकते हैं thank you